Me Priyanka is describing the topic साक्षात्कार, यानी कि interview. Interview क्या होता है? जब भी हम कहीं पे सर्वे करते हैं या फिर कहीं पे और किसी दूसरे तरीके से हम कुछ भी क्वेश्चन किसी से पुट कर रहे हैं और वो उन क्वेश्चंस का अपने अंदर से जवाब दे रहा है बिना किसी चीटिंग के, यानी कि बिल्कुल सच्चाई घटना की जितना उसको आता है उसके अंदर का जो भी ज्ञान है उसको बाहर निकलवाना हम क्या कहते हैं उसको साक्षात्कार या फिर interview, बिल्कुल सच्ची घटना। साक्षात्कार को interview के शब्द से भी जाना जाता है। ये दो शब्दों से मिलकर बना होता है, inter plus view, inter plus view, इसलिए इसको क्या बोलते हैं interview. इंटर का मतलब क्या होता है? अंदर। जो भी व्यक्ति उसका क्वेश्चन का आंसर दे रहा है उसके अंदर, और क्या है व्यू का मतलब होता है दृष्टि, उसके अंदर की दृष्टि के अनुसार उसका क्या आंसर है जिसको हम बाहर से नहीं देख पा रहे। जो भी कोई व्यक्ति उसके अंदर क्या क्या छुपा हुआ है उन सब चीज़ों को बाहर निकलवाना, उसी के थ्रू जब हम उनसे क्वेश्चन करते तो वो उसके आंसर देता है। हमें तो नहीं पता कि उसको इस, उसको इस बात का आंसर पता है कि नहीं, लेकिन जब भी हम उससे क्वेश्चन पुट करते हैं वो आंसर देता है तो इससे हमें उसके अंदर की बातों का पता चल जाता है कि उसका ब्रेन कितना डेवलप है, उसको कितनी बातों का ज्ञान है और कितना उसको ज्ञान नहीं है। ये हम उसके interview द्वारा पूछ सकते हैं, यानी कि क्वेश्चन उससे पुट करते हैं और वो आंसर देता है, जितने आंसर देता है इतना ही उसका ब्रेन वहाँ पे शार्प होता है, यानी कि डेवलप होता है। उसके अंदर की बातों को हम बाहर निकलवाते हैं, उसी को हम interview या फिर साक्षात्कार बोलते हैं। उनकी जानकारी प्राप्त करना ही साक्षात्कार कहलाता है, यानी कि जो इस व्यक्ति से हम वहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, जिसका हम interview ले रहे हैं, उसके अंदर की जानकारी को बाहर निकालना, उसके अंदर की जानकारी को प्राप्त करना, ये पता लगाना कि उसके अंदर क्या छुपा हुआ है, उसी को हम साक्षात्कार कहलाते हैं, साक्षात्कार कहते हैं। जो गुडे था, गुडे के अनुसार क्या था, साक्षात्कार मूल रूप से सामाजिक अंत क्रिया की प्रक्रिया है, यानी कि अगर हम सामाजिक रूप से देखते हैं, सोसाइटी के अंदर देखते हैं, तो क्या जो interview होता है वो क्या होता है, अंतःक्रिया, यानी कि अंदर की क्रिया, अंदर की बातें बाहर निकलवा के हम देखते हैं, यानी कि अंदर की उसकी जानकारी हम प्राप्त करते हैं। जो लूथर थे, लूथर के अनुसार क्या है, साक्षात्कार तथ्यों का संग्रहण करने की प्रणाली है जो उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए उपयोग किया जाता है। हमारा जब भी हम कोई सर्वे करते हैं तो वहाँ पे हमारा कोई ना कोई एक मोटिव होता है, एक मेन उद्देश्य होता है, एम होता है कि हमें इस टॉपिक से रिलेटेड वहाँ पे क्वेश्चन करने हैं। हम बाहर से तो उन चीज़ों को देख नहीं सकते कि हाँ कहाँ पे क्या घटित हो रहा है, क्या होने वाला है। इन सब की जानकारी के लिए हमें क्या वहाँ पे interview करते हैं हम, यानी कि लोगों से क्वेश्चन पूछते हैं और उनके अंदर की बातों को हम बाहर लाते हैं। यानी कि जो भी वहाँ पे तथ्य है, जो भी वहाँ पे घटनाएँ हो रही, जो भी वहाँ की बातचीत है, उन तथ्यों को इकट्ठा करना, उन बातों को इकट्ठा करने की एक प्रणाली है। इसमें क्या हम उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए इसका उपयोग करते हैं, यानी कि उन aims को, जो भी हमारा एम है कि हाँ हमें ये ये जानकारी उनसे चाहिए है, उन aims को प्राप्त करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। समुदाय में महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता द्वारा साक्षात्कार द्वारा वार्तालाप करके उनकी समस्याओं का समाधान करते हैं।
जब भी हम सोसाइटी में कम्युनिटी के अंदर जाते हैं, जब भी हम कम्युनिटी में जाते हैं, वहाँ पे महिलाओं से हम क्वेश्चन करते हैं, उनसे पूछते हैं कि आपकी क्या क्या समस्याएँ हैं। नॉर्मली तो वो बाहर से अपनी समस्याएँ दिखाते नहीं, लेकिन जब हेल्थ वर्कर वहाँ पे जाके उनसे पर्सनली पूछेंगे कि भाई आपकी क्या क्या वहाँ पे प्रॉब्लम्स है, क्या क्या आपकी समस्याएँ हैं, उनसे बातचीत करेंगे, वार्तालाप करेंगे, क्वेश्चन पूछेंगे और कुछ वो क्वेश्चन हमसे भी पूछ सकते हैं। तो जो जो उनके आंसर्स मिलेंगे, यानी कि interview के दौरान, वार्तालाप के दौरान जो जो आंसर्स मिलेंगे, उनकी समस्याओं का वहाँ पे समाधान हो जाता है। इस तरह से हमारा भी एम पूरा हो जाता है और वो भी अपनी समस्या वहाँ पे बता देते हैं। हमें, हमारा काम क्या है, जो भी वहाँ की समस्या है उनको इकट्ठा करना और फिर उनकी समस्याओं का हल निकालना और उनका काम क्या अपनी समस्याएँ बताना ताकि उनको हल मिल सके। इस तरह से दोनों का वहाँ पे काम हो जाता है interview के दौरान। उसके बाद है साक्षात्कार के उद्देश्य, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या क्या है, interview क्यों लेते हैं। सबसे पहला तो क्या है, साक्षात्कार का महत्व समझाना, कि हमें लोगों को ये समझाना है कि हम आपसे क्वेश्चन क्यों कर रहे हैं, ताकि वो अपनी समस्याओं को बताएँ और हम उनकी समस्याओं का हल निकालें और इस तरह से सोसाइटी में कहीं पे भी वहाँ पे कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। और क्या है, पहला तो ये हो गया कि उनका महत्व समझाएँगे, हम क्यों क्वेश्चन कर रहे हैं आपको, ताकि आप अपनी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करवा सको। सेकंड है पद्धतियों एवं क्षमताओं का उपयोग। कुछ होते हैं कि जिनके अंदर बहुत सारी कैपेसिटी होती है, उनका ब्रेन इतना डेवलप होता है, लेकिन वो क्या घरों के अंदर कैद रहते हैं, वो घर में ही है, लेकिन उनका ब्रेन इतना चलता है कि वो क्या है, वहाँ पे बहुत सारे हमें आइडिया दे सकते हैं। हमारे जो कंट्री है, हमारा देश है, उसको आगे बढ़ाने में अपना योगदान दे सकते हैं। लेकिन ऐसे कुछ व्यक्ति बहुत सारे होते हैं जो कि घरों में ही वो दब के रह जाते हैं, वो लेकिन देश के लिए वो बहुत कुछ कर सकते हैं। यानी उनकी जो कैपेसिटी है, उनकी जो क्षमता है, उसका सही से उपयोग करना, उनका जो ब्रेन इतना डेवलप है कि वो बहुत कुछ काम कर सकते हैं, लेकिन किसी कारणवश से वो घरों में ही है। हो सकता है उनके पास पैसा ना हो, हो सकता है उनके पास कुछ और चीज़ ना हो, तो उन सब समस्याओं को सुलझा कर, ताकि वो हमारे देश का भविष्य है और जो भविष्य होने की वजह से वो क्या हमारे देश के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं, बहुत सारे ऐसे आइडिया दे सकते हैं जिनका ब्रेन डेवलप हो, उनकी क्षमताओं का हम उपयोग करते हैं कि वो ये ये काम कर सकते हैं, तो क्यों ना हम उनकी क्षमताओं का वहाँ पे यूज करवाएँ, ठीक है, यानी कि उनकी क्षमताओं का वहाँ पे हम उपयोग करवाते हैं, इसलिए भी interview लिया जाता है। और क्या लोगों का सही निर्णय लेने में सहायता, कुछ लोग होते हैं कि उनके अंदर तो ये बात घूम रही है लेकिन वो कंफ्यूज है कि हम ये निर्णय लें तो कैसे लें, हम ये काम करें तो कैसे करें। जब भी हम उनका interview लेंगे तो उनके अंदर की कैपेसिटी का उनको भी पता चल जाता है और हमें भी उनकी कैपेसिटी का पता चल जाता है। इसलिए जो भी वो निर्णय लेने में वहाँ पे हिचकिचा रहे थे, वहाँ पे कंफ्यूज थे, तो वहाँ पे वो अपना निर्णय अच्छे से ले सकते हैं interview के दौरान।
उसके बाद है साक्षात्कार को प्रभावी बनाना। जो भी साक्षात्कार होता है वहाँ पे, जिसका भी हम interview ले रहे हैं तो उसको हम प्रभावी बनाएँगे, उसको हम इतना डेवलप करेंगे कि वो अपने आप से हमारी कंट्री के लिए या फिर अपने खुद के लिए कुछ भी कर सके। उसको हम सेल्फ कॉन्फिडेंटल बनाते हैं, यानी कि उसके अंदर कॉन्फिडेंस इतना पैदा कर देते हैं कि वो हमारी सोसाइटी के लिए या फिर खुद के लिए अपने प्रॉब्लम्स को खुद सोल्व कर सके, वो दूसरों के ऊपर डिपेंड ना रहे, उसको इंडिपेंडेंट बनाना। तो ये थे हमारे कुछ जो हमारा interview होता है उसके कुछ उद्देश्य हैं। उसके बाद है साक्षात्कार के लिए तकनीक का उपयोग। जो भी वहाँ पे technique यूज की जाती है interview के लिए, उसके उपयोग, यानी कि interview हम क्यों लेते हैं। सबसे पहले तो क्या है, समस्याएँ समझाना। जो भी वहाँ पे समस्याएँ हैं उन समस्याओं को हम समझाएँगे। जैसे क्या, जो भी जिससे हम interview ले रहे हैं वो अपनी समस्या बताएगा और फिर हम क्या उसकी जो समस्या है, उसकी प्रॉब्लम है, उसको सोल्व करने की हर कोशिश करेंगे ताकि उसकी प्रॉब्लम सोल्व हो सके। अगर वो अच्छी वाली, मतलब एक तरह से ये नहीं है कि कोई भी प्रॉब्लम होगी, नहीं, जो हमारे टॉपिक से रिलेटेड है, जो अच्छी वाली जो सोसाइटी के अंदर होनी चाहिए, उन प्रॉब्लम्स को हम सोल्व करने की वहाँ पे कोशिश करेंगे। इस तरह से वहाँ पे जो भी समस्या है उनको समझाएँगे और उनको सुलझाएँगे। दूसरा, अपने उद्देश्य का स्पष्टीकरण। जो भी हमारा एम है या फिर उनका एम है उसको स्पष्ट रूप से वहाँ पे कहेंगे। जब भी हम क्वेश्चन आंसर कर रहे हैं तो उसको हम स्पष्ट रूप से वहाँ पे कह देते हैं। ये सब किसके कारण है? Interview के कारण ही है। जब तक हम उनसे उनके अंदर की बात नहीं पूछेंगे तो वो कैसे बताएँगे? नहीं बताएँगे। इसलिए क्या हम हमने वहाँ पे interview रखा था कि वो अपने अंदर की बातों को अच्छे से बता सके। उसके बाद है संदर्भ के अनुसार योग्य प्रश्न पूछना। जो भी हमारा वहाँ पे टॉपिक है, जो भी बातचीत है, उसी के अनुसार हम उनसे क्वेश्चन करते हैं। ये नहीं है कि टॉपिक कुछ चला हुआ, हम बात किसी और टॉपिक की कर रहे हैं। हमें वहाँ पे क्या टॉपिक से रिलेटेड ही वहाँ पे क्वेश्चन करना होता है ताकि उसका आंसर उनको अच्छे से मिल सके, उस प्रॉब्लम की उनका सॉल्यूशन वहाँ पे हो सके। उसके और क्या है, जो interview का एक समय होता है, ये नहीं कि रात को, दोपहर को या फिर मॉर्निंग में हम किसी भी टाइम पे उनसे क्वेश्चन कर लेंगे, नहीं, उसका एक समय होता है, हम कोई टाइम देते ताकि वो अपने अंदर की कैपेसिटी को वहाँ पे दिखा सके। हम क्या वहाँ पे टाइम भी चुनते कि हाँ इस टाइम पे हम आपका interview लेने आएँगे, या फिर कोई भी interview होता है तो उसका एक मेन टाइम रखा जाता है, एक जगह रखी जाती है और जवाब देने के लिए भी टाइम रखा जाता है कि इतने टाइम में आपको जवाब देना, तभी तो हम उसके ब्रेन की कैपेसिटी को समझ पाएँगे कि ये इतने टाइम में कितना जवाब दे रहा है। और इससे हमें उसके ब्रेन के शार्पनेस का पता चल जाता है, उसके अंदर छिपे हुए कुछ गुणों का पता चल जाता है। यानी कि interview का एक सही समय होना चाहिए और interview लेने की एक सही जगह होनी चाहिए। ये नहीं है कि हमने कहीं पे भी बाहर खड़े होके उससे कहीं पे पूछ लिया, यानी कि जिस तरह का हमारा interview है उस तरह से हमें वहाँ पे जगह भी चुननी चाहिए कि हाँ आपकी, आपके घर पे आके या फिर कहीं एरिया इकट्ठा करके, मतलब लोगों का समूह बना के वहाँ पे हमें आपसे क्वेश्चन करने हैं, अकेले में करने हैं या फिर समूह के अंदर करने हैं। वो एक तरह से वहाँ पे लीगल तरीके से होना चाहिए, इलीगल कुछ भी नहीं होना चाहिए, यानी कि सही जगह हमारी होनी चाहिए। और जो भी जवाब देना होता है, जवाब देने के लिए भी वहाँ पे पर्याप्त समय होना चाहिए। बार बार व्यवधानों को टालना, अगर कोई भी वहाँ पे प्रॉब्लम आती है, अगर interview के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी व्यवधान आता है, तो उनको भी टालना वहाँ पे चाहिए, ताकि interview के टाइम पे जैसे कोई आंसर दे रहा है, क्वेश्चन हमने किया, आंसर दे रहा है और आंसर देते टाइम पे बीच में हमने उसको कंफ्यूज कर दिया या फिर हम बीच में उसको बार बार बोल रहे हैं, हमें उसके बीच में आने वाली प्रॉब्लम्स को टालना चाहिए। ये नहीं है कि जब वो आंसर दे रहा है बीच में कोई भी और तरह की आवाज़ आ गई या फिर किसी ने उसको टोक दिया, ऐसा क्यों कर रहा है, नहीं, उसको रोकना नहीं है। वहाँ पे उसकी प्रॉब्लम्स को अच्छी तरह से सुनना है, जो भी उसके बीच में समस्याएँ आ रही है, व्यवधान आ रही है, उसको हमने टाल देना है। यानी कि बिल्कुल अच्छे तरीके से एक अच्छा इन्वायरमेंट बना के हमने वहाँ पे क्वेश्चंस पुट करने होते हैं और वो अच्छे तरीके से वहाँ पे आंसर दे पाएगा। उसके बाद है भाषा। भाषा का निराकरण करना। ये नहीं है कि हमने उससे उसको हिंदी आती है लेकिन उसको इंग्लिश नहीं आती, ये नहीं है कि हमें उससे इंग्लिश में क्वेश्चन करने हैं, हमें उससे जो नॉर्मल, जो सबसे सरल भाषा हो, जो उनकी भाषा है मेन, उसी भाषा में उनसे हमें क्वेश्चन करने हैं, ताकि हम उनको क्या है, वो भाषा हमारे समझ में आ सके, जो हम पूछना चाहते हैं, ताकि उनको वो भाषा समझ में आ सके और वो उसका प्रॉपर तरीके से आंसर कर सके। इसलिए हमें वहाँ पे सरल भाषा का उपयोग करना चाहिए और भाषा की समस्या का निराकरण करना चाहिए। हमें उनसे पहले ही पूछ लेना चाहिए कि आप interview किस भाषा में दोगे, कौन सी भाषा आपको सबसे अच्छी आती है। जिस भाषा को वो सबसे अच्छा समझ सकते हैं उसी भाषा में हमें उनसे क्वेश्चन पुट करने चाहिए। आपने देखा भी होगा कहीं पे भी interview भी होता है नॉर्मली, तो उसमें हम उनसे पहले भाषा पूछते हैं कि आप हिंदी में आंसर देना पसंद करोगे या इंग्लिश में, ठीक है। तो जो भाषा उनको सबसे सरल लगेगी उसी भाषा के अकॉर्डिंग वो वहाँ पे भाषा का यूज करते हैं, ताकि वहाँ पे कोई भी उनको हेजिटेशन ना हो। उसके बाद है जानकारी लिख कर रखना। जो भी वहाँ पे हमने क्वेश्चन पूछने हैं, अगर कोई हमारा टॉपिक से रिलेटेड है तो हमने जो भी वहाँ पे क्वेश्चन लिखने हैं, क्वेश्चन पूछने हैं, उनको हम पहले से ही मेंशन करके रखेंगे कि हमें ये ये क्वेश्चन मेनली पूछने होते हैं। हमारे अंदर उन सभी क्वेश्चंस की एक लिस्ट होनी चाहिए कि हमें ये ये क्वेश्चन पूछने हैं, उनसे ये ये हमें वहाँ पे जानकारियाँ लेनी है। तो इस तरह से सारे की सारी जानकारी वहाँ पर लिख कर रखनी होती है। अगर वो कोई आंसर करता है तो आंसर भी हमें उस टाइम पर लिखना होता है कि हाँ उसने ये आंसर किया, वहाँ पर ये ये समस्याएँ हैं। तो इस तरह से हमारी ये सारे उसके अंदर टेक्निक्स यूज की जाती हैं। आपने ये देखा भी होगा जहाँ पे भी हम interview देते हैं या लेते हैं, वहाँ पे जो भी interview लेने वाला होता है और देने वाला होता है, दोनों के हाथों में क्या पेन और कॉपी होती है मेनली, जहाँ पे मेनली देखने को होता है। या फिर जो interview लेने वाला होता है उनके अंदर में तो पेन कॉपी या होती है, या फिर हमारी कोई दूसरी technique होती है जिसके अंदर वो उन चीज़ों को लिख सके, यानी कि लिखित रूप से कर सके।
ताकि जो भी उन्हें क्वेश्चन पूछने उनकी लिस्ट होती है उनके पास और जो भी वो आंसर कर रहा है वो भी उस कॉपी के अंदर लिखता है, चाहे वो मार्क्स बना रहा है उनके, चाहे कुछ भी बना रहा है, यानी कि वो क्या एक तरह से जानकारी लिख कर रहेगी ताकि उसको हम स्टोर कर सके, जो एक तरह से साक्षात रूप वहाँ पे दे सके। उसके बाद है साक्षात्कार के लिए आवश्यक आवश्यक क्षमता है, उसकी क्या क्या क्षमता है, उसकी कैपेसिटी क्या क्या होनी चाहिए। सबसे पहले तो क्या संभाषण कला यानी कि वर्बल स्किल्स। वर्बल स्किल्स के अंदर क्या होता है कि वो बोल चाल उसकी कैसे, वो किस तरीके से वहाँ पे बोल रहा है। जैसे क्या होता है, एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ, सूरज की किरणों का संरक्षण देने से बड़ा पेड़ बनता है। जैसे क्या होता है, जब सूर्य की किरणें हमारे पेड़ों के ऊपर पड़ती है तो क्या हमारे पेड़ बड़े हो जाते हैं वहाँ पे, यानी कि सूर्य की किरणें पेड़ों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। उसी तरह से स्वयं उपभोक्ता के लिए समर्थन है, यानी कि जो interview लेने वाला होता है और देने वाला होता है उनके बीच में कोऑपरेशन होना चाहिए। ये नहीं कि वो अच्छे से खुद को ही कोऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं, जब तक वो कोऑपरेट नहीं कर पाएंगे तो वो अच्छे से वहाँ पे क्वेश्चन आंसर नहीं ले दे पाएंगे। साक्षात्कार के लिए महत्वपूर्ण है कि आप कैसे बोल रहे हो, जो वहाँ पे क्वेश्चन का आंसर देने वाला उसके लिए ये महत्वपूर्ण है कि आप कैसे बोल रहे हो, आप interview किस तरीके से ले रहे हो, उसको भी ये सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए कि interview लेने वाला अच्छा इंसान है, ठीक है। उस वो ये देखता है कि आप कैसे बोल रहे हो, आप आपके बोलने का तरीका, आपकी आवाज़, आपके बोलने का लहजा, आवाज़ की ऊंचता या फिर नीचता, उसका प्रकार कैसा है। आपको अच्छे तरीके से बोलना होता है, अच्छे तरीके से वहाँ पे क्वेश्चन बोलने होते हैं और बोलने का लहजा बिल्कुल अच्छा होना चाहिए। ये नहीं कि हमने उसको तू कह के बोल दिया या फिर कुछ और कह के बोल दिया, हमने बिल्कुल अच्छे तरीके से आप कह के उसको बोलना, सभी वर्डों का वहाँ पे अच्छे तरीके से यूज करना है। और आवाज़ में ये नहीं कि हम उसको ऊँची आवाज़ में डांट फटकार के बोलेंगे, नहीं, उसको बिल्कुल पोलाइटली तरीके से हम क्वेश्चन पुट करते हैं ताकि वो अपने क्वेश्चंस का अच्छे से वहाँ पे आंसर दे सके। जैसे अगर ज़ोर से बोलते हैं तो उपभोक्ता पहले ही डर जाएगा और अपनी समस्या को वहाँ पे खुलकर नहीं बताएगा, इसलिए हमने वहाँ पे बिल्कुल पोलाइटली तरीके से वहाँ पे बोलना होता है। उसके बाद है लिसनिंग, हम उसकी पूरी की पूरी बातों को सुनेंगे। जो interview लेने वाला है वो जो आंसर देने वाला है उसकी पूरी की पूरी बातों को अच्छी तरह से सुनेगा। उपभोक्ता की बात को सुनना चाहिए, उपभोक्ता की पूरी बात ध्यान से सुनेंगे तभी वह अपनी बा, आपकी बात पर विश्वास करेगा और अच्छी तरह से हर पर्सन का वहाँ पे आंसर करेगा। यानी कि हमें उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से सुनना है, ये नहीं है कि वो अपना आंसर कर रहा है और आंसर के बीच में ही हम उसको बीच में ही टोक देते हैं, नहीं, हमें उसकी पूरी की पूरी बात को सुनना है और सुनने के बाद ही उसका हम उसको हम एक तरह से रिजल्ट बताते हैं कि हाँ आपने ये किया है तो इसके यहाँ पे ये चीज़ इसका आंसर है या फिर कुछ भी है, ठीक है। यानी कि हमें उसकी एक तरह से अच्छे तरीके से उसकी पूरी की पूरी बात को सुनना चाहिए ताकि वो हमारे ऊपर विश्वास करे कि हाँ ये हम मेरी पूरी बातों को सुन रहा है, वो हमारे ऊपर विश्वास करेगा और इस तरह से अपने सारे के सारे क्वेश्चंस का अच्छे तरीके से वहाँ पे आंसर करेगा।
ये थे हमारे वर्बल स्किल्स यानी कि बोलकर। उसके बाद है हमारे बगैर संभाषण की भाषा यानी कि नॉन वर्बल, बिना बोले। इसमें क्या सफल साक्षात्कार के लिए बगैर संभाषण की भाषा का काफ़ी योगदान है। यानी कि एक तरह से जो सक्सेसफुल interview होता है उसके अंदर हम बहुत सारे interview ऐसे भी लेते हैं जिसमें रिटर्न होते हैं या फिर कुछ इशारों की वजह से कुछ interview होते हैं, यानी कि इशारों इशारों में हम वहाँ पे कुछ क्वेश्चंस का आंसर दे देते हैं या फिर हम उसको लिखित रूप से आंसर देते हैं। आपने देखा भी होगा कोई भी टेस्ट होता है उसका मेनली क्या है, रिटर्न होता है, यानी कि वो भी एक तरह से interview होता है। और कई बार क्या होता है वो मौखिक होता है जो हम नॉर्मली आमने सामने बैठ के देते हैं। उसके बाद क्या, उपभोक्ताओं का साक्षात्कार लेते समय प्रभाविकों का उपयोग, प्रभावों का उपयोग करना चाहिए, यानी कि जो भी वहाँ पे उपभोक्ता है, जब भी हम उपभोक्ता का interview लेते हैं तो उस टाइम पे हमें क्या अच्छी भाषा का ही यूज करना चाहिए, समय वहाँ पे देखना चाहिए और वहाँ पे जो भी हम जगह यूज कर रहे हैं इन सब चीज़ों का वहाँ पे हमें ध्यान रखना ध्यान रखना चाहिए। और उनकी भाषा का तो मेन ध्यान रखना ही चाहिए। जो हमारी वहाँ पे सरल से सरल भाषा हो उसके आपने देखा भी होगा जब भी कोई क्वेश्चन होता है उसको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ट्रांसलेशन मिलता है। वो मेनली इसलिए होता है जिसको जो जो भी भाषा सबसे अच्छी समझ में आती है ताकि वो उस भाषा के अकॉर्डिंग वहाँ पे अपने आंसर कर सके और उसके आंसर्स को हम गलत नहीं मान सकते। अगर भाषा वहाँ पे लिमिटेड है कि हाँ सिर्फ इसी भाषा में वहाँ पे आंसर देने हैं तो बात अलग होती है, लेकिन अगर क्या है हम interview लेते हैं तो वहाँ पे सबसे सरल भाषा का ही हम यूज करते हैं। कई बार होता है कि वो अपने विचारों को बोल नहीं पाता, मौखिक रूप से वो नहीं बता पाता, तो हमें वहाँ पे रिटन टेस्ट या फिर रिटन interview उनका लेना चाहिए। साक्षात्कार कितना प्रभावशाली है इस पर निर्भर करता है कि आप बगैर वार्तालाप के शैली का कितना उपयोग कर रहे हैं। साक्षात्कार संचार का एक विशिष्ट माध्यम है। इसमें क्या कहता है कि जो साक्षात्कार होता है यानी कि interview लेने वाला होता है या फिर देने वाला वहाँ पे होता है, वो ये देखते हैं कि वो बिना बातें किए लिखित रूप में कितना अपना उपयोग कर सकता है, यानी कि वहाँ पे जो भी क्रिया हो रही है, जितने वहाँ पे काम हो रहे हैं, जो भी घटनाएँ वहाँ पे घट रही हैं, तो वो बिना बोले उन घटनाओं को कितना लिख के, कितना अपने अंदर के बातों को वो बाहर निकाल सकता है। हो सकता है वो कुछ बातें हेजिटेट हो वहाँ पे बोलने में, सबके सामने वो बोल ना पाए, लेकिन वो लिखित रूप से उन सब बातों को वहाँ पे लिख देता है। तो हमें क्या है, ये भी एक तरह से हमारे पास विशिष्ट यानी कि बड़ा माध्यम है कि हम नॉन वर्बल स्किल्स के थ्रू भी वहाँ पे interview ले सकते हैं। उसके बाद है साक्षात्कार के types, यानी कि टाइप ऑफ interview. जो interview होता है हमारे कितने टाइप का होता है। सबसे पहले है परिचयात्मक साक्षात्कार। सबसे पहले तो हम अपना खुद का इंट्रोडक्शन देते हैं कि हाँ मैं ये हूँ, यानी कि मैं हेल्थ वर्कर हूँ या फिर मैं जो भी वहाँ का interview लेने वाला वो अपना interview देगा और वो कहेगा कि मुझे आपसे कुछ क्वेश्चन करने हैं। तो जो भी वहाँ पे क्वेश्चन देने वाला होता है वो भी पहले अपने आप को बताएगा कि हाँ मैं ये हूँ और मैं आपके जो भी आप interview ले रहे हो मैं उनके आंसर देने में सक्षम हूँ, ठीक है। तो वहाँ पे दोनों के दोनों क्या लेने वाला और interview देने वाला, दोनों के दोनों क्या अपना परिचय करवाएँगे वहाँ पे सबसे पहले। उसके बाद है सूचनात्मक साक्षात्कार, यानी कि हम कोई एक टॉपिक लेंगे, टॉपिक से रिलेटेड हम वहाँ पे interview करते हैं। उसके बाद है उपचारात्मक साक्षात्कार। सूचना में तो क्या हो गया, यानी कि वहाँ पे हम जानकारियाँ इकट्ठी करेंगे, कोई भी टॉपिक है उस टॉपिक के रिलेटेड हम वहाँ पे सूचना इकट्ठी करेंगे, जानकारी इकट्ठी करेंगे। उसके बाद है उपचारात्मक साक्षात्कार, यानी कि उसके ऊपर कितना कितना वहाँ पे उपचार हुआ, कितना उसका रिजल्ट आया, कितने हमने उसकी प्रॉब्लम को सोल्व किया है, वहाँ पे प्रॉब्लम का सोल्व कर सॉल्यूशन करेंगे। उपचार क्या है, एक तरह से सॉल्यूशन, यानी कि हम वहाँ पे जो भी वहाँ interview ले रहे हैं तो उसका सॉल्यूशन कितना आया, ये सब वहाँ पे हम देखते हैं। उसके बाद है तथ्य इकट्ठा करने हेतु साक्षात्कार, और जो भी वहाँ पे उनके अंदर से बातें निकल के आई है जिसका हम interview ले रहे हैं, यानी कि उपभोक्ता वहाँ पे जो है उसके अंदर से, उसके माइंड से कितनी बातें बाहर निकल रही हैं, तो उसके सारे के सारे तथ्यों को, उसकी बातों को हम इकट्ठा करेंगे। और उसके बाद लास्ट में क्या करेंगे, मूल्यांकन साक्षात्कार, यानी कि हम वहाँ पे क्या रिजल्ट देखेंगे, जो भी हमने interview लिया उसका रिजल्ट क्या है, क्या ये कैपेबल है, क्या ये वहाँ पे कुछ काम करने के योग्य है, वो पास हुआ या फेल हुआ, ये सब वहाँ पे लास्ट में देखा जाता है। तो ये थे हमारे कुछ interview के types. और इस तरह से ही हम क्या interview लेते हैं और लोगों से उनके अंदर की जानकारियों को इकट्ठा, ताकि वो क्या है कुछ उनकी हम कैपेबिलिटी को जान सके कि वो किसी काम को करने के लिए कैपेबल हैं कि नहीं।